हेलो दोस्तों, RKMixEntertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस टाइम दिल्ली या बाकी कई स्टेट्स में पतंगबाजी का सीजन चल रहा है, जो कि 15 अगस्त तक उड़ाई जाती है और उसके बाद रक्षाबंधन आपकी बार पहले आ गई, लेकिन अगर रक्षाबंधन बाद में आती है तो उस टाइम तक भी उड़ाई जाती है दोस्तों। मगर मेन जो होती है वो 15 अगस्त पे उड़ाई जाती है और कई जगह ये कई स्टेट्स में हम इसे सकरात के मौके पे भी उड़ाते हैं। तो ये सबका स्टेट का अलग अलग है, लेकिन दिल्ली में इसे 15 अगस्त पे ज़्यादा उड़ाया जाता है। तो दोस्तों, आप लोग भी, चाहे वो बच्चे हों, जवान हों, बूढ़े हों, सभी को पतंग उड़ाना अच्छा लगता है। ये एक पसंदीदा शौक है सबका, जो हम शाम को जब उस पे छतों पे चढ़ते हैं, पतंगे उड़ाते हैं, एक दूसरे की काटते हैं, वो मज़ा ही कुछ और होता है दोस्तों। मगर दोस्तों, कई लोग आज भी ऐसे हैं जिन्हें पतंग की कन्नी बांधनी नहीं आती। वो चाहे वो छोटे बच्चे हों या बड़े हैं, वो भी या तो किसी से बंधवाते हैं या लूटी हुई पतंग को उड़ाते हैं, उन्हें कन्ने बांधना अच्छे से नहीं आता। इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि पतंग की कन्नी कैसे बांधे, वो भी बिल्कुल इजी स्टेप से, जो कि आपको देख के काफ़ी अच्छा लगेगा। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। मगर दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ये कन्ने बांधना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये कागज़ की पतंग है, एक ये तिल्ली ले लीजिए आप, ये तिल्ली है, ये आप माचिस की भी ले सकते हैं, वरना झाड़ू या जो पतंग की ये तिल्ली होती है ऐसी भी माचिस के आकार की लगभग होनी चाहिए, माचिस ले सकते हैं आप। इसको आप इसमें एक तरफ कर दें, ये ऊपर वाला हिस्सा है जो पतंग ऊपर की तरफ उड़ती है, छेद कर लें सही सा। ये दूसरा है, एक ध्यान रखें दोस्तों, एक ऊपर करना है इसमें और एक नीचे करना है, बराबर नहीं करना है, यहाँ यहाँ यहाँ, एक ऊपर एक नीचे, ताकि ये इस पर पकड़ बनी रहे। चाहे आप ये इधर और इधर भी कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है, किधर भी कर सकते हैं। एक फिर नीचे कर लें आप, दो छेद, एक इधर डंडी के एक तरफ और एक डंडी के दूसरी तरफ, थोड़ा सा सही छेद कर लें, दोनों की बराबरी सी होनी चाहिए छेदों की। ये दोनों जो ये छेद है, तो ये छेद हो गए हैं, ऊपर नीचे दोनों छेद कर लें। अब इसके बाद ये सद्दी लें, सद्दी आप मंजे से भी बांध सकते हैं और सद्दी से भी बांध सकते हैं, लेकिन मैं आपको राय दूंगा कि ये सद्दी बोलते हैं वाइट कलर की जो होती है, कि सद्दी से बांधो, क्योंकि सद्दी से जो इसकी पकड़ होती है अच्छी होती है। और मांझा जो होता है वो इनको थोड़ा ढीला रह जाए तो इनको काट देता है, या इधर से रहे तो काट देता है और वो सही भी नहीं रहता। आप सद्दी से करने हमेशा सद्दी से बांधे। तो ये सिंगल ना लें, पहली बात तो ये डबल साइज लें, मतलब डबल कर लें इसको ऐसे करके। सिंगल एक्चुअली जब हवा तेज हो या प्रेशर आता है तो वो टूट भी जाता है, तो डबल कर लें, डबल काफ़ी है। आप सीजर से या अगर सेफ्टी से हाथ से तोड़ सकते हैं तो सेफ्टी से हाथ से तोड़ लें।
ये दोनों जो हमारे छोर थे दोनों के, इनको मिलाया और ये हमने इस पर गांठ बांध दी है। गांठ अच्छे से बांध लें, ये डबल हो गया, इसको हम ये देख लें, ऐसे डबल कर लें। अब इसको हम इसका एक सिरा लेके हम इसमें डालेंगे दूसरी तरफ से, जिधर हमारी लकड़ी नहीं है पतंग की, और एक तरफ से बांधा, डाला। अब ये दूसरी तरफ से धागे को निकाल लेंगे दूसरे होल से, फिर हम इसको बांध देंगे। इसे टाइट बांध लें। ठीक है दोस्तों, अब ये दूसरा सिरा है। ये जो नीचे छेद किए थे होल, इनमें डाला, एक में डाला और दूसरी तरफ से ये आ गया, तो इसको दूसरी तरफ से निकाल लिया। बस अब इसमें गांठ बांध दी। ये गांठ अच्छी होनी चाहिए, नहीं तो अगर ये ढीली होएगी तो ये ऊपर की तरफ सरकता सरकता भी आ जाता है। फिर आप इसको, अब ये जो चीज़ है ये देखना ज़रूरी है। अब ये ऊपर करके हम इसको बराबर करके ऊपर ऐसे बराबर करके फिर हम इसको गांठ लगा देंगे। ये बराबर सा हो, जैसे एक किस्म से ये बराबर हो। ये देखिए, इधर से इतना छोड़ दे, इधर से इतना, फिर जो ये बन जाए बस। अब ऊपर से आप गांठ बांध दे, लेकिन छोटा बड़ा ना रखें, नहीं तो थोड़ी दिक्कत हो जाएगी। जितना आगे वाले का साइज हो उतना ही पीछे वाले का हो। देखिए इतना ही आगे का, इतने ही लगभग पीछे का, थोड़ा बहुत ना के बराबर चल जाता है। अब ये देखिए, ये हमारे, हमने इस कागज़ के उसके कन्ने बांध दिए हैं, ये थोड़ा सा सही है। अब जब भी आप पतंग उड़ाएं तो इसके ये जो है हमारे, ये जो बच गए, ये जो धागा बच गया, इसको खोल के यहाँ आप इसके साथ वैसे भी बांध लें, चाहे इसके अंदर से बांध लें, कैसे भी इसको जो वो मांझे से उड़ाना चाहें आगे से, कई लोग आगे मांझा रखते हैं, पीछे सर्दी रखते हैं, इस हिसाब से इस मांझे को यहाँ बांध ले। तो ये हमने कागज़ की पतंग को बांधना सिखा दिया। अब हम पोलोथीन की लेते हैं। पोलोथीन की अब हम बताएंगे पोलोथीन की जो पतंग होती है उसके kanne kaise bandhte hain। इसमें थोड़ा सा ये है कि ये कागज़ फट ना जाए, बांधना ऐसे ही है लेकिन थोड़ा कागज़ फट ना जाए इसलिए ध्यान रखना है। थोड़ी माचिस जला ले, माचिस जला के इससे इससे एकदम छेद जो है बिल्कुल बराबर और सही होता है, लेकिन ध्यान से छोटे बच्चे ना करें या ये है एकदम बुझा के एकदम छेद करते हैं। ये देखिए बिल्कुल ना बराबर बिल्कुल होगा। ये देखिए ये बड़ा इजी रहता है। वैसे करेंगे तो ये साइडों से फटने के वो रहते हैं चांसेस। ये हमने इसको कर दिया है, ये ऊपर कर दिया है, ऊपर वाले में एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, ऐसे ही यहाँ पे दोनों को बराबर कर दिया है। ये देख रहे होंगे आप, ये बरा मैंने बताया था ये और ये, ये ऐसे नहीं बांधने, एक ऊपर एक नीचे, एक ऊपर एक नीचे, चाहे बांध इधर सकते हैं इधर सकते हैं, कैसे भी, वो आपकी चॉइस है। उसके बाद सद्दी ले, मांझे का उपयोग ना करें, कन्ने हमेशा सद्दी से ही बांधे, वही बेस्ट होता है। अच्छा सा तोड़ लें बस। इसको हमेशा डबल करना है, जो ये कन्ने बांधने के लिए डबल रखना है, सिंगल नहीं रखना। सिंगल से हवा का प्रेशर होता है तो वो टूट जाती है, ये है। और अगर हमारे कन्ने ही टूट जाएं तो फिर पतंग उड़ाने का मज़ा ही कैसा। ये एक तरफ दोनों को मिला के हमने छोर दो थे वो दोनों को मिला के हमने गांठ बांध दी। अब ये डबल हो गया हमारा। तो एक तरफ हम इसको जिधर डंडी नहीं है उधर से ऑपोजिट साइड में इधर से डाली होल में, इधर से निकाल ली, फिर गांठ बांध दें। और जो इसका दूसरा एंड है उसको आप यहाँ पे लगा दें, दूसरे उसमें एक तरफ डालें। ये थोड़ा बड़ा हो गया था इसलिए इसको बराबर करें, पहले तो इसको बराबर कर लें। ये बराबर करने के बाद ये डाल के इसी को बांधे पूरे को। ये करके यहाँ गांठ लगा दें, कोई नहीं, पूरा बंद है। बस ये ऐसे बराबर करके, ये चारों तरफ बराबर होना चाहिए, मतलब ऊपर का भी और नीचे का भी। और फिर थोड़ा ऊपर करके आप इसमें गांठ लगा दें। बस आप इतने बड़े भी कर सकते हैं, करने अपने हिसाब से कर लें, छोटा भी कर सकते हैं। ऐसे करके जितना जहाँ तक आप लगभग इतना रखें, एक गांठ यहाँ लगाओ, लगभग इतना रखें, अच्छी स्विंग होती है उससे। देखिए तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे अच्छे से कि हम पतंग के kanne kaise bandhte hai. तो अब आपके लिए ये तैयार है। आप इसको ऊपर से जो ये हिस्सा है इसको पकड़ें और छत पे जाएं या गली मोहल्ले जहाँ से भी आप पतंग उड़ा सकते हैं उड़ाएं और पतंगबाजी का एंजॉय करें। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी पतंगबाजी पतंगबाजी करने का शौकीन है उसके साथ इसे शेयर करें ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपने इस बार पतंगबाजी में क्या खास किया, कितनी पतंगें काटी, जो भी आपके मन में है वो हमें लिखकर ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।